आपका स्वागत करते हैं एक और नई वीडियो में और आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बहुत बड़ी अपडेट रिगार्डिंग HP Patwari भर्ती 2023-24। आपके दिमाग में बहुत सारे प्रश्न होंगे कि भर्ती कब शुरू होगी, भर्ती कौन लेने वाला है और इस बार एग्जामिनेशन पैटर्न क्या रहने वाला है। सब कुछ बताऊंगा इस वीडियो के माध्यम से। और अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिएगा। सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं कि अपडेट क्या है। तो मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि हिमाचल प्रदेश के राजस्व व बागवानी मंत्री जगत सिंह नेगी ने कहा कि राज्य में राजस्व मामलों के जल्द निपटारे के लिए उनका विभाग पटवारी के 875 पदों पर लोक सेवा आयोग मतलब Himachal Pradesh public service commission Shimla के माध्यम से भर्ती प्रक्रिया जल्द शुरू करने जा रहा है। आपका एक प्रश्न यहाँ पर सॉल्व हो गया कि भर्ती कौन लेने वाला है। बहुत समय से यह संशय चल रहा था कि भर्ती या तो डिपार्टमेंट खुद लेगा या Himachal Pradesh public service commission या जो नया आयोग बन रहा है वो लेगा। लेकिन माननीय मंत्री जी ने कह दिया है कि राज्य लोक सेवा आयोग के माध्यम से पटवारियों के 875 पद भरे जाने वाले हैं। यहाँ पर यह भी कहा गया है कि बहुत लंबे समय से पटवारियों की भर्तियाँ नहीं हुई है और इस गैप को पूरा करने के लिए सरकार को यह निर्णय लेना पड़ा है कि 875 पद भरने वाले हैं। टोटल 875 पद भरे जाने वाले हैं। डिस्ट्रिक्ट वाइज वैकेंसीज कितनी रहने वाली है, क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, आपकी एज कितनी रहने वाली है, पे स्केल क्या रहेगा और नोटिफिकेशन कब तक आ जाएगी, इन सभी सवालों के जवाब देने से पहले मैं आपको एक और बात क्लियर कर दूं कि examination pattern Himachal Pradesh public service commission Shimla class three की पोस्ट के लिए जो रखता है वही पटवारी के लिए भी रहने वाला है, क्योंकि पटवारी भी क्लास थ्री की पोस्ट रहती है। As per HPPSC Shimla class three के लिए दो पेपर रहते हैं, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन आपका होगा सौ नंबर का, पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पेपर टू आपका होगा subject aptitude test. Paper one में आपसे general knowledge of Himachal Pradesh पंद्रह क्वेश्चन तीस नंबर के पूछे जाने वाले हैं। General knowledge of national and international affair पंद्रह क्वेश्चन तीस नंबर के, नॉलेज ऑफ हिंदी लैंग्वेज दस क्वेश्चन बीस नंबर के, नॉलेज ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज दस क्वेश्चन बीस नंबर के पूछे जाने वाले हैं। पेपर टू आपका होने वाला है सब्जेक्ट एप्टीट्यूड टेस्ट। यहाँ पर आपसे mainly English, GK, mathematics, reasoning और बहुत सारे ऐसे प्रश्न होंगे जो पटवारी की पोस्ट से रिलेटेड होने वाले हैं। जैसे HRTC conductor में आपसे पूछे गए थे motor vehicle act, personal hygiene और फर्स्ट एड से प्रश्न आपसे पूछे गए थे। ठीक यहाँ पर भी आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे, लेकिन वो प्रश्न रहेंगे पटवारी की पोस्ट से संबंधित, ठीक है। और पेपर टू में क्या क्या आपसे पूछा जाने वाला है उसके लिए आयोग अलग से नोटिफिकेशन निकालता है, जैसे HRTC conductor के लिए निकाली गई थी। आप अगर इस बार पटवारी बनना चाहते हैं तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आपको हमारा Android App इंस्टॉल कर लेना चाहिए। हमारी ऐप का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या आप प्ले स्टोर पर जाकर GovtJobs4you search करके ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। इस ऐप में आपको पटवारी का स्पेशल कोर्स मिलेगा। उस कोर्स में आपको क्या-क्या मिलने वाला है मैं आपको यहाँ पर शॉर्ट में बताने वाला हूँ।
सबसे पहले आपको उस कोर्स में subject wise video recorded classes दी जाएगी हमारे बेस्ट फैकल्टी के माध्यम से। हमारे जो टीचर्स हैं वो या तो कहीं गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं, लाइक एज प्रोफेसर है, कहीं पर टीजीटी है, और ये वीडियो रिकॉर्डेड क्लासेस आपके कोर्स में ऐड होती रहती है जब तक आपका एग्ज़ाम कंप्लीट ना हो जाए। इसके अलावा आपको पीडीएफ नोट्स दिए जाएंगे जो कि सब्जेक्ट वाइज अलग से रहेंगे। इसमें आपको हिंदी और इंग्लिश में अलग-अलग नोट्स प्रोवाइड करवाए जाएंगे। आपको टेस्ट सीरीज़ प्रोवाइड करवाई जाएगी, आपको मॉक टेस्ट प्रोवाइड करवाए जाएंगे, आपको डेली स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करवाया जाएगा आपके कोर्स में। इसके अलावा आप ऑनलाइन क्विज दे सकते हैं, आप ऑनलाइन टेस्ट भी दे सकते हैं। आप हमारे इस कोर्स को अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप पर भी ओपन कर सकते हैं हमारी वेबसाइट के माध्यम से। आप जैसे इस कोर्स को बाय करते हो हमारी ऐप से, तो आपको पूरा का पूरा मटेरियल एक साथ प्रोवाइड करवाया जाएगा। मतलब PDF notes, online quiz, test series, mock test, video recorded classes, आप सभी को एक साथ देख सकते हैं अपनी ऐप पर, और आप चाहे तो इनको डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसके अलावा आपको रेगुलरली मटेरियल हम प्रोवाइड करवाते रहते हैं और आपको गाइडेंस देते रहते हैं। हमारी ऐप में चैट का ऑप्शन है जहां पर आप डायरेक्टली हमसे चैट कर सकते हैं, आपकी क्वेरीज वहां पर सॉल्व हो जाती है, या आप मुझे पर्सनली व्हाट्सएप कर सकते हैं nine eight zero five zero one five double zero five पर। HRTC conductor का पेपर भी HPPSC Shimla ने लिया था और उसका कोर्स जिन लोगों ने लिया था वो सब जानते हैं कि हमारे कोर्स से 70 से 75% प्रश्न डायरेक्टली पूछे गए थे। ऐसे बहुत सारे प्रश्न हैं जो हमने अपनी टेस्ट सीरीज़ में डाले थे, वही सेम क्वेश्चन पेपर में भी आए थे। तो जल्दी कीजिए, टाइम वेस्ट मत कीजिए, अभी ऐप इंस्टॉल कीजिए, इस कोर्स में एनरोल्ड हो जाइए। फोर डबल नाइन में आपको ये कोर्स मिलेगा और कुछ दिनों के बाद कोर्स का प्राइस बढ़ रहा है, आपको चार सौ निन्यानवे में कोर्स मिल जाएगा। जल्दी से जल्दी कोर्स में एनरोल्ड हो जाइए और पढ़ना शुरू कर दीजिए। छः सौ सत्तानवे पद मोहाल साइड से भरे जाएंगे। इसके अलावा एक सौ सतहत्तर पद सेटलमेंट साइड से भरे जाने वाले हैं। अगर हम बात करें डिस्ट्रिक्ट वाइज वैकेंसीज की, तो बिलासपुर में 39 पोस्ट रहेगी, चंबा में 90 पोस्ट, हमीरपुर में 71, कांगड़ा में 80, किन्नौर में 25, कुल्लू में 62, लाहौल एंड स्पीति में कोई पोस्ट अभी नहीं है। मंडी में एक सौ बहत्तर पद भरे जाएंगे जो कि सबसे ज़्यादा इस बार रहने वाले हैं। शिमला में 45 पोस्ट रहेगी, सिरमौर में 52, सोलन में बहुत कम पोस्ट है, इसमें 7 पोस्ट फिलअप होने वाली है। ऊना में 53 पोस्ट फिलअप होने वाली है। टोटल 697 पोस्ट यहाँ पर ये फिल होने वाली है। इसके अलावा अगर हम बात करें सेटलमेंट साइड की, तो देखिए कांगड़ा में 49 पोस्ट रहेगी और शिमला में 128 पोस्ट रहने वाली है। टोटल एक सौ सतहत्तर पोस्ट यहाँ पर फिलअप होने वाली है। डिस्ट्रिक्ट वाइज वैकेंसी के बारे में आपको पता चल गया है और अब बात करते हैं कि आपको इसके लिए अपना अप्लाई कब से करना है, आपको ऑफलाइन करना है या ऑनलाइन करना है। लेकिन उससे पहले बात करते हैं क्वालिफिकेशन की। देखिए इस पोस्ट के लिए आप कम से कम बारहवीं पास होने चाहिए एज़ पर लास्ट नोटिफिकेशन, जो पहले नोटिफिकेशन रिलीज होती आई है उसके अनुसार आप बारहवीं पास होने चाहिए। और साथ में अगर बात करें आपकी एज लिमिट की, तो आप 18 से 45 वर्ष के बीच में होने चाहिए। अगर आप रिजर्व कैटेगरी में आते हो like as S C, S T या ओ बी सी, तो आपको एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा।